यह सोलर में जैसे सर्दी बढ़ती जा रही है आज कल यहां का मोसम इतना सर्द हुआ है कि माइनस में टेंपरेचर जा रहा है उसी के दौलत यहां के लोग खाने पीने में गर्म चीजे खाने में ज्यादा इकर्सित हो रहे हैं इसी सन्धर में हमारी दुकान पर पहुत सी चीजें जो सर्दी में गर्मी का एसास देने में इसास करaguesती हैं जैसा की मुंघुली एक सर्दी का अरे मना जाता है हमारी दुकान में तरह-ज़द मिलती हैं जो लोगों को एक अच्छा प्रटीن का सोर्स देती हैं इसके साथ ही जैसे रेवडी, गचक, मुखली और तना तना की गचकी हैं, तिल वाली गचक है, तिल का भुगा है, शुद्ध देशीगी की गचकी है, और तिल भुगा ये सब हमारी दुकान से मिल सकता है, जो यहां के स्थानिय लोग और बाहर के लोग आकर इन चीजों काम मेरा नाम कृष्ण दर्थ शर्मा, मैं यहां से 24 किलो मेटर दूर एक गाउं से आया हूँ, और यह जो मुखली की दुकान है, यह बहुत पराणी है, जब इनके बुझरू लोग थे तब से यहां से मुखली लेता रहा हूँ, लगवाग 35-40 साल से मुखली यहां से हम ले र बहुत है, और इसके साथ आप दूसरी चीसे भी खासते हैं, जैसे बदाम है, अखरोट है, प्रन्तु जो सबसे सरल और आम आदमी की पहुंच मुखली है, और मुखली की यह पुराणी दुकान होने के साथ यहां पर ताजी और स्वाद मुखली मिलती है, यह ताजी भून देते हैं और मका देते हैं साथ में भून करके, तो आजकल सद्यों में हर आदमी की पहुंच में यह मका और मुखली है, तो इसलिए लोग ज़्यादा इसको इसको इस्तेमाल करते हैं. मेरा नाम सुष्मा है, आजकल जिस तरह से विंटर्स चल रही हैं, तो जैसे हर सीजन का अपना मज़ा है, इस सीजन में जो मैं इन देख रही हों के हमारी बेसिक नीट्स, मोर प्रोटीन और नट्स जो की सस्ते भी हों और पारफुल भी हों बॉड़ी के लिए, तो उसमें मैं देख रही हो कि मुमफली, गुड़, अपने तिल, ऐसी चीजें बहुत ज़्यादा लाइकिंग में रहते हैं, और यह पॉष्टिक भी हैं बॉड़ी के लिए, और मैं यह फिल करती हो कि महंगी चीजे खाने से हमारा जो पुराना वाला अपना है, जैसे बच्चे आज फास फूड पे बहुत ज़्यादा अट्रेक्ट हो चुके हैं, बटिये कि हमारी बोवली चीजें फास फूड से कुछ हो तो पानी रहा है, बॉड़ी की नुटिशन नहीं आ पाती हैं, उस चीज में मैं देखते हूं कि मुमफली एक अच्छा सोर्स ऑफ प्रोटीन है, और जिसमें मुमफली एक अच्छा सोर्स तिल जो है, वो रिच अच्छा सोर्स ऑफ प्रोटीन जो मिनरल्स है